So hi friends, welcome back to my channel AquaTony. आज मैं agra आया हूँ। आप जैसे देख सकते हैं मेरा बैकग्राउंड कितना अच्छा दिख रहा है। <laughs> यहाँ पे काफ़ी ग्रीनरी है। एक्चुअली उन्हें अपने घर में एक aquarium setup करना था अपने फेवरेट फिशेस के साथ। उनने मुझे बुलाया और उन्होंने कहा कि मेरी थोड़ी सी हेल्प कर दीजिए, तो इसलिए मैं agra आया हुआ हूँ और उनकी थोड़ी हेल्प करूँगा उनकी नए aquarium setup करने में। वो भी बिगनर हैं, तो इसलिए बहुत सिंपल सा aquarium उन्हें सेटअप करना है। तो अगर आप भी बिगनर हैं तो किस तरीके से अपने घर में एक aquarium setup कर सकते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि किस तरीके से अपने घर में एक सिंपल सा aquarium setup कर सकते हैं अपने फेवरेट फिशेस के साथ। तो चलिए आगे देखते हैं।
तो फ्रेंड्स आइए आपको मैं दिखाता हूँ कि हमने एमरल्ड के लिए जो फ़िश बाउल सेटअप किया उसमें क्या क्या यूज़ किया है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने सैंड यूज़ किया है और ये फ़िल्टर है, sponge filter. ये एयर पाइप है जिसमें सक्शन लगा हुआ है जो हम इस एयर पंप के साथ अटैच करेंगे। ये कंट्रोलर है जिससे आप एयर का प्रेशर कंट्रोल कर सकते हैं। और ये 10 इंच का बाउल है, फ़िश बाउल, जिसे हमने अच्छे तरीके से क्लीन करके रखा हुआ है। और हम इसमें जो वाटर यूज़ करेंगे वो एक दिन पुराना वाटर हमने स्टोर करके रखा हुआ है जो इसमें हम डालेंगे। आप अगर इसमें टैप वाटर यूज़ करते हैं तो ज़रूर से इसमें एंटी क्लोरीन ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि इससे क्लोरीन का जो मात्रा है वो कम हो जाएगा और आपके फ़िश को वो हार्म नहीं करेगा। अब मैं इसमें सैंड डाल रहा हूँ जिससे इसका एक बेस बन जाए और इसमें कोई प्रेशर आके फ़िश बाउल क्रैक ना हो। तो इस तरीके से हम इसमें सैंड डाल लेंगे प्रॉपर तरीके से। इसे आप एक स्टेनर के से स्टेन करके इसका जितना भी एक्स्ट्रा स्टोन होता है वो मैंने रिमूव कर लिया है। एक ब्रश की हेल्प से अब मैं इसे स्प्रेड कर रहा हूँ कि अच्छे से एक बेस बन जाए, मुझे एक बेस मिल जाए इसका। और मैंने जो इसमें ग्रेवल यूज़ करूँगा वो भी मैंने एक अच्छे से सॉल्ट वाटर से इसे क्लीन कर लिया है, जिस तरीके से फ़िश को कोई बैक्टीरिया ना कैच करे। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं किस तरीके से इसमें एयर पाइप यूज़ अटैच करूँगा। आप देख सकते हैं मैंने बीच में एक कंट्रोलर लगा दिया है और इसका माउथ में फ़िल्टर में अटैच कर रहा हूँ। कुछ इस तरीके से हम अटैच करेंगे इसे फ़िल्टर को, जिससे पानी अच्छे से क्लीन होता रहे और फ़िश को भी प्रॉपर ऑक्सीजन मिलता रहे, क्योंकि इससे ये फ़िल्टर जो है, फ़िल्टर भी क्लीन, वाटर भी क्लीन करता है, प्लस आपके फ़िश को ऑक्सीजन भी प्रोवाइड करेगा। तो कुछ इस तरीके से दिखेगा लगाने के बाद। अब मैं इसमें ग्रेवल ऐड कर रहा हूँ धीरे धीरे, जिससे कांच क्रैक ना हो। आप किसी की हेल्प भी ले सकते हैं अगर इसमें आपको लग रहा है कि आपका बाउल क्रैक हो जाए, तो इस वजह से आपकी। और फ्रेंड्स मैंने जो angelfish है एमरल्ड की, उन्हें मैंने ऑलरेडी एक्लिमेट करने के लिए जिस पानी को हम यूज़ करेंगे उसमें रखा हुआ है कि उसका टेम्परेचर इक्वल हो जाए। और मैं आपको ये भी सलाह देना चाहूँगा कि आप कभी भी जब फ़िश लेके आते हैं अपने एक्वेरियम में या एक्वेरियम फ़िश बाउल में, कभी भी शॉप का वाटर यूज़ ना करें, क्योंकि अगर उसमें कोई भी बैक्टीरिया होगा वो आपके एक्वेरियम में ऐड हो जाएगा और आपकी बाकी फ़िशेज़ भी मर सकते हैं उससे। अब मैं कैप के हेल्प से इसमें वाटर ऐड कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि नीचे का जो भी सैंड या ग्रेवल जो भी होगा वो मिक्सअप नहीं होगा और आपका पानी ज़्यादा गंदा नहीं होगा। तो इस कैप का यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कैप का यूज़ करा, फिर स्टिल वाटर थोड़ा ब्लर है, बट don't worry, अभी मैं फ़िल्टर इसमें ऑन कर दूंगा तो पूरा वाटर क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। कुछ इस तरीके से आप इसमें एक्लिमेट करने के लिए अपने फ़िश को छोड़ सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसमें 2 एंजल ऐड की हुई है जो एमरॉल की फेवरेट फ़िश है। एक वाइट एंजल है और एक ब्लैक एंजल है। आप चाहे तो इसमें गोल्ड फिश भी रख सकते हैं और आप इसमें कोई भी छोटी वैरायटी रख सकते हैं, जैसे मौली हो गई, गप्पी हो गई। एमरॉल को एंजल पसंद है इसलिए मैंने इसमें एंजल ऐड करवाई। मैं इसमें हाथ से फ़िश डाल रहा हूँ, बट मैं आपको सॉरी कहूँगा, अगर आप बिगनर हैं तो आप फ़िश नेट ही यूज़ कीजिए, उससे सेफ़ होता है, फ़िश को भी कोई चोट नहीं लगती और आपकी फ़िश को कोई हार्म नहीं होगा। अब मैंने इसमें फ़िल्टर ऑन कर दिया है कि पानी जल्दी से क्लीन हो जाए। फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से दिख रहा है। कुछ इस तरीके से लगेगा आपको सेटअप करने के बाद। कितना क्लीन दिख रहा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत क्लीन हो गया अब काफ़ी। और इसमें मैंने आर्टिफिशियल प्लांट ऐड किया हुआ है तो काफ़ी सुंदर लग रहा है। अब इसमें हम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप इसमें लाइट भी लगा सकते हैं। फ़िश बाउल का कैप भी आता है जिसमें आप ऑलरेडी आपको लाइट लगाने के लिए होल्डर मिलेगा। तो बहुत सिंपल है, आप इस तरीके से आप घर में या अपने ऑफिस में एक फ़िश बाउल सेटअप कर सकते हैं। और आप अपने angelfish के लिए या आपके पास जो भी छोटी फ़िश आप पाल रहे हैं, जैसे कि एंजल हो गई, मॉलीज हो गई, या फिर गप्पी हो गई, या फिर आप इसमें बेटा पाल रहे हैं, तो इसमें टेट्रा बेट्स ही देना आपको ज़रूरी है, क्योंकि वो काफ़ी छोटे पैलेट्स होते हैं जो आपके फ़िशेस के माउथ के हिसाब से काफ़ी अच्छे होंगे। आप कभी भी इसमें छोटे फ़िश के लिए गोल्ड के पैलेट्स ना लाएं, जो गोल्ड फ़िश खाती हैं वो थोड़े बड़े होते हैं, वो फ़िश आपकी खा नहीं पाएगी और उससे काफ़ी दिक्कत हो जाएगी और आपका फ़िश बाउल या फ़िश aquarium भी गंदा हो जाएगा। तो छोटा पैलेट्स ही यूज़ करें, आप फ़िश aquarium शॉप वाले को बोल सकते हैं तो वो आपको वही प्रोवाइड करेगा और उसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप फ़िश बाउल घर में सेटअप कर रहे हैं या ऑफिस में सेटअप कर रहे हैं तो मैं आपको यही बोलूँगा कि आप वीक में 2 बार फ़िश बाउल क्लीन कीजिए 50%। उससे क्या होता है कि फ्रेश वाटर आने से पानी का जो पीएच लेवल है वो भी मेंटेन रहता है और आपकी फ़िश भी बीमार नहीं पड़ेगी। और अगर आप एक्वेरियम सेटअप कर रहे हैं तो आप उसे वीक में एक बार 50% क्लीन कीजिए, तो आपका फ्रेश वाटर रहेगा और ऑक्सीजन भी मेंटेन रहेगा, उसमें पीएच लेवल भी मेंटेन रहेगा, तो आपकी फ़िश बीमार नहीं पड़ेगी जल्दी।
So hi friends, finally हमारा फिश बाउल सेटअप हो चुका है मेरे brother in law emerald Francis के लिए।
हाय।
और इन फ्यूचर इसमें इनकी फेवरेट फिश है angelfish और बेटा फिश। और फ्रेंड्स इन फ्यूचर हम प्लान कर रहे हैं एक बड़ा सा aquarium setup करने में, वो भी मैं इनको हेल्प करूँगा। और इस वीडियो में जो जो मैंने नॉलेज दी है इनको, वो आप इनसे फीडबैक में ले सकते हैं। तो आपको किस तरीके से लगा?
एक्चुअली आपने बहुत ही सिंपल और बहुत ही अच्छा बनाया ये, और बहुत ही प्यार से सेटअप किया है इस बॉल को। सही बताऊँ तो मैं नहीं कर पाता अगर आपकी वीडियो में नहीं देख पाता या फिर आप मेरी हेल्प नहीं करते। बट आने वाले समय पे मैं एक बड़ा एक्वेरियम लूँगा और उस वीडियो को मैं ज़रूर आपके aquatony में ही वो वीडियो share होगी।
I know, sure
सो आप अगर आपको वीडियो पसंद आए तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है। और आपको जो भी पूछना हो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट डाल के मेरे को पूछिए, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अपना फैमिली वालों को भी ध्यान रखिए। Take care, have a nice evening. जय हिंद।